जो हमारे गुरु जी ने सुन्दर विचार, सुन्दर बोला सु शब्द पर, तो मेरा आज का सुन्दर विचार है, आशा तो तो आपको भी पसंद आएगा, ज़रूरत तो नहीं कि हर बार शरीर की जाज कराई जाए, जाते हैं ना मैं टेस्ट कराने के लिए, केल्शियम कित ब्लड प्रेशर हाई तो नहीं है, जुरूरी नहीं है यह हो, कभी अपनी परस्नेलिटी के भी रिपोर्ट करवा कर देखना चाहिए, क्या पता, दया, करुना, मानक्ता, दोस्ती, आपस में वहवार, या इंसानियत भी घट रही है, कभी-कभी ये भी जाज करनी चाहिए शब्दों की सुंदरता, शब्द वही है, पर उसका हर जगा क्या सुंदर रतीजा मिलेगा, ये एक संसार है शब्दों का भी, जैसे प्रिलों का संसार है, हमारा संसार है, शब्दों का भी संसार है, शब्दों को उचारण करते वक्त, बड़ा सो समिझ के बोलना पड़ता रोज की भाशा में जो हम बोलते हैं वो क्या है वाणी, वाणी में शब्दी तो है जो हम मिशा बोलते हैं, शब्दों गौचारें ठीक संय, ठीक रूप, ठीक स्थान और ठीक घंग से ही होना चाहिए जो हमारे धैनजी को बहुत आता है, व्यक्ति का मन मर्यादा भी खो देत और कभी-कभी युद की स्थिती भी कायम कर देते हैं तो इस कविता मेरे शब्दों का मैत्र है ध्यान से सुनो और विचार करो कि शब्दों का संसार शब्द रचे जाते हैं शब्द गढ़े जाते हैं शब्द मढ़े जाते हैं शब्द रिखे जाते हैं शब्द पढ़े जाते हैं और शब्द बोले जाते हैं और शब्दों को तोला भी जाता है और टोला भी जाता है शब्द खंगाले भी जाते हैं उसने क्या कहा उसका क्या reaction हुआ अन्त है शब्द बनते हैं, शब्द सवरते हैं, शब्द सुखरते हैं और शब्द निखरते हैं शब्द हसाते भी हैं और शब्द मनाते भी हैं और शब्द ऐसे होते हैं जो हमें दूलाते भी हैं शब्द मुखर हो जाते हैं, प्रखर हो जाते हैं, और शब्द मधुर भी हो जाते हैं, फिर भी शब्द चुपते हैं, कई बार ऐसे से शब्द होते हैं, जो एकदम चुप जाते हैं, फिर भी शब्द चुपते हैं, शब्द बिखते हैं, शब्द रूपते हैं, और शब्द घाब भी देते हैं शब्द ताब भी देते हैं शब्द लड़ते भी हैं और शब्द जगड़ते हैं शब्द भिखरते हैं और शब्द सहारते भी हैं किल्टु शब्द मरते नहीं है एक बार कोई कहता है वो अपना घर बना लेते हैं ठकते नहीं है शब्द रुखते नहीं है और शब्द चुखते ही चुखते हैं इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि शब्दों से खेले नहीं बिन सोचे बोले नहीं शब्दों को मान दें शब्दों को सम्मान दें शब्दों पर ध्यान दें शब्दों को पहचान दें उंची लंडी उडा शब्दों का आत्म साथ ना करें, उनसे किसी उनकी बाद करें, शब्दों का विचार ध्यान से सुनें, गहन सार्थक विचार ध्यान से समझें, फिर उत्तर दें. शब्द बहुत अन्मून है, शब्द बहुत अन्मून है, जुबा से निकालने वो शब्दों में धार होती है, शब्दों की महिमा अपा है, शब्दों का विशाल बंडार है, सच यह है कि शब्दों का अपना इस संसार होता है, यह संसार बहुत सुन्दर है, इस सुन्दर त को संभाद के रिखना दे हैं